आसान तरीके से रोटी कवर बनाएंगे जिसमें रोटियां बहुत देट तक गरम और मुलाइम रहेंगे जितनी बड़ी रोटिया बनाती हैं उससे दो तिनी ज्यादा बड़ी प्लेट हमें लेना है और इसे गुलाई में मार्किंग कर लेंगे उसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे ये मैं कॉटन का कप्रा यूज कर रहेंगे आप किसी भी तरह का कप्रा यूज कर सकते हैं लेकिन अंदर हमें वाइट कलर का कॉटन का कप्रा ही लेना है तो दो पीस मैंने cotton कपरे के लिए white color के उपर के लिए printed लिया है एक printed कपरे को सीधा करके रखेंगे उसके उपर white वाला कपरा और सबसे उपर foam को रखेंगे अब इसमें हमें किनारे किनारे सिलाई लगानी है थोड़ा सा खुला रखेंगे जिससे हम बाद में इसे सीधा करेंगे सीधा करने से पहले इसमें थोड़ी थोड़ी दूर पर हम छोटी छोटी से कट लगा लेंगे क्योंकि कपड़ा गुलाई में सिला हुआ है इसलिए जब कट लगा कर जब हम इसे सीधा करेंगे तो गुलाई बहुत ही अच्छी आएगी अब जो खुली वी जगह है उसमें से इसे सीधा कर लेंगे उसके बाद जो खुली वी जगह है उसमें से कपरे को अंदर से फोल्ड करते वे किनारे किनारे हमें सिलाई लगा लेनी है तो इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे कपरे को अंदर की तरफ से फोल्ड कर लेंगे तो इसे दो पीस हमें बना लेने है अब एक पीस के ओपर दूसरा पीस रखना है और इसमें हमें इस तरह से सिलाई लगानी है तो ये रोटी कवर बन कर तयार हो गया है इसमें रखी रोटीया काफी दिट तक गर्म रहती है तो प्लास्टी के डबे में रखने से अच्छा है कि आप कॉटन के कपरे में आप ट्रेवल भी कर रहे हैं इसको यूज कर सकते हैं